यह सवाल आगरा से हर्ष ने पूछा है।
From Agra. Namaste.
नमस्कारम सद्गुरु।
It has taken
राम जन्मभूमि विवाद को सुलझाने में करीब तीन दशक लग गए।
Janma dispute
राम मंदिर भूमि पूजा को कुछ दिन रह गए हैं
just days away
और अयोध्या में काफ़ी उत्साह है।
in Ayodhya. Even
हालाँकि राम एक राजा थे, फिर भी आज उनकी पूजा क्यों की जाती है?
I
मैं ये समझना चाहता हूँ कि आज के समय में राम कैसे महत्वपूर्ण हैं।
today's times.
चूँकि वो आगरा के हैं, इसलिए वो उन्हें राम कह रहे हैं। हम जहाँ से हैं, हम उन्हें रामा कहते हैं तो हम उस आ को नहीं छोड़ेंगे। अगर कोई भूल जाए कि मैं दक्षिण भारत से हूँ, क्योंकि मेरा नाम देखकर कुछ लोग सोचते हैं कि मैं पंजाबी हूँ। मेरा नाम और मेरी नाम और मेरे बाल दोनों से। उन्हें लगता है कि मैं ज़रूर पंजाबी हूँ। नहीं नहीं, हम उन्हें रामा कहते हैं। मैं और नीचे तमिलनाडु जाकर उन्हें रामन नहीं कहूँगा, फिर लोग कंफ्यूज हो जाएँगे। शायद उन्हें लगे कि मैं किसी और की बात कर रहा हूँ। रामा, देखिए, इस संस्कृति की सुंदरता यही है कि यहाँ कोई द गॉड नहीं है। कुछ गुण हैं जिन्हें हम दैवी मानते हैं। अगर किसी इंसान में वो दिखते हैं तो हम उनके आगे सर झुकाते हैं, क्योंकि हम गुण के आगे सर झुका रहे हैं, उस इंसान के आगे नहीं। ये ऐसी चीज़ है जिसे दुनिया के ज़्यादातर लोग नहीं समझ पाएँगे, क्योंकि वो बहुत कट्टर धर्मों से जुड़े रहे हैं। भगवान क्या है, शैतान क्या है, आदमी क्या है, औरत क्या है, हर चीज़ की स्पष्ट परिभाषा है। भारत में किसी चीज़ की परिभाषा नहीं है, क्योंकि मैंने आपको अपने मसाले के बारे में बताया था। सब कुछ ऐसा ही है। हमेशा विकास हो रहा है, हमेशा चीज़ें हो रही हैं। इसमें काफ़ी जीवन और ऊर्जा खर्च होती है कि आप खुद को अव्यवस्थित रखें और फिर भी एक दिशा में बढ़ें।
But this is like a, a small uh, starlet or like a swarm of bees.
मगर ये तारों के समूह या मधुमक्खियों के झुंड की तरह है। ऐसा लगता है कि वो कहीं नहीं जा रही, लेकिन वो हमेशा कहीं जा रही होती हैं।
They look like they're going nowhere, but they're always where they're But for an outsider, they're going.
उन्हें पता है कि वो कहाँ जा रही हैं, लेकिन एक बाहरी दर्शक को ऐसा लगता है कि वो कहीं नहीं जा रही। तो आपको ये समझना होगा, राम या रामा वो अयोध्या के हैं, जहाँ मंदिर का निर्माण हो रहा है, क्योंकि वो उनकी जन्मभूमि है।
So you must construction is happening.
मंदिर कुछ हज़ार साल पुराना है। कोई नहीं जानता कि पहला मंदिर किस युग में बना था। फिर विकास हुए, हज़ारों सालों में विकास के काम हुए। लेकिन करीब 500 साल पहले उसे तोड़ दिया गया। व्यवस्थित ढंग से ढेर सारे मंदिरों को तोड़ा गया, जिनके ऊपर दूसरे धार्मिक स्थान बनाए गए। उसी निर्माण सामग्री से इसे तोड़ो और उससे कुछ और बना लो। तो राम के एक आदर्श होने के कारण आपको समझना होगा कि वो एक आदर्श हैं, भगवान नहीं, क्योंकि हमने उन्हें भगवान नहीं कहा, हमने उन्हें मर्यादा पुरुष कहा, पुरुषोत्तम कहा। इसका अर्थ है एक उच्च स्तर का पुरुष। पुरुषोत्तम शब्द का मतलब ही है उत्तम पुरुष। राम को हमेशा पुरुषोत्तम कहा जाता है। इसका अर्थ है कि सभी पुरुषों में वो उनसे ऊपर हैं, क्योंकि वो इतने ऊँचे स्तर के हैं। उनमें उच्च स्तर की क्या चीज़ है? वो कई परीक्षाओं और दुखों से होकर गुजरे, मैं पूरी कहानी में नहीं जाऊँगा, लेकिन मुसीबतों का सिलसिला, उनका जीवन मुसीबतों की लड़ी है। वो अपना राज्य खो देते हैं, अपनी पत्नी खो देते हैं, एक युद्ध लड़ते हैं, वापस आते हैं, फिर से अपनी पत्नी को खो देते हैं, अपने बच्चों को खो देते हैं, अपने बच्चों को लगभग मार ही देते हैं, अंतहीन मुसीबतें। इन सबसे वो शांति से, आनंद से होकर गुजरे। दर्द था, लेकिन फिर भी आनंद के साथ। एक स्तर पर, व्यक्तिगत स्तर पर उन्हें काफ़ी दर्द है, जिसे वो व्यक्त करते हैं। लेकिन वो कभी उस दर्द को किसी उस चीज़ के बारे में कोई फैसला नहीं करने देते जो वो कर रहे हैं। तो जब कोई इंसान इस तरह पेश आता है तो हम उसे पुरुषोत्तम कहते हैं, क्योंकि
Uttama means an elevated one among the men.
वो पुरुषों के बीच उच्च स्तर के हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण है कि वो एक इंसान है। उनका जन्म अयोध्या में हुआ और एक खास उम्र में उनकी मृत्यु हुई। उन्होंने अपना पूरा जीवन जिया, देश भर में घूमे, दक्षिण आए और फिर वापस उत्तर गए। अपने दुश्मन को मारने के बाद जिस आदमी ने उनकी पत्नी का अपहरण किया था और जो निर्दयता से राज कर रहा था, उसे मारने के बाद वो वापस आते हैं और एक साल पश्चाताप करते हैं। तो उनके भाई ने पूछा, क्या आप पागल हैं? वो सबसे बुरा आदमी था, आपका उसे मारना ज़रूरी था, और अब आप पश्चाताप कर रहे हैं, इसका क्या मतलब है? क्या हम सबने कुछ गलत किया है? तो रामा ने कहा, देखो, इस रावण के बारे में बहुत सी बुरी चीज़ें हैं, लेकिन वो एक महान भक्त था और वो अपना राज्य बहुत अच्छे से चलाता था। उसने बाकी हर किसी का शोषण किया, जिसके कारण मुझे उसे मारना पड़ा। लेकिन वो एक महान भक्त था। उसके लिए मैं पछतावा कर रहा हूँ कि मैंने एक भक्त को मारा। तो इस व्यक्ति का अनुसरण करना ज़रूरी है और बहुत महत्वपूर्ण है कि वो एक इंसान है। अगर वो भगवान बन जाते हैं तो आप उन्हें दीवार पर लटका देंगे और उन्हें भूल जाएँगे। कोई कभी किसी भगवान का अनुसरण करने की कोशिश नहीं करता। आपको ये बात समझनी होगी। भगवान यानी वो अनुसरण से परे हैं। इंसानों को यही लगता है। अगर कोई इंसान वाकई अच्छा बर्ताव कर रहा है तो स्वाभाविक रूप से हर किसी में चाहत होती है कि मैं ऐसा क्यों नहीं बन सकता। तो ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि वो एक इंसान है। वो एक राजा थे, उन्होंने अपना राज्य खो दिया और फिर वापस लौटे और अपने राज्य की सारी शानो शौकत छोड़कर
Of his kingdom,
सिर्फ़ इसीलिए चले गए क्योंकि कोई और दुखी था। उनकी सौतेली माँ थोड़ी दुखी थी और उनकी पीठ पीछे थोड़ी नाराज़गी ज़ाहिर कर रही थी। वो बोले, अगर आप यही चाहती हैं तो मैं चला जाता हूँ। इस आदमी का अनुसरण करना ही चाहिए। जब आजकल लोग पागल की तरह सत्ता से चिपके हुए हैं, चाहे कुछ हो जाए, चाहे वो चुनाव हार जाएँ, वो जाना नहीं चाहते। ऐसे समय में रामा का अनुसरण करना बहुत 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 ज़रूरी है। तो यह मंदिर क्यों महत्वपूर्ण है? मंदिर महत्वपूर्ण है क्योंकि काफ़ी हद तक, कम से कम देश के उत्तरी भाग में,
in south, uh,
दक्षिण में उतना नहीं है, ये वहाँ भी है, लेकिन उतना नहीं, लेकिन उत्तर में राम उनकी आत्मा है। और 500 साल पहले जब तुर्की से विदेशी हमलावर और बाद में कुछ मंगोलिया से भी वो आए और उन्होंने एक एक करके सभी मंदिरों को तोड़ डाला। ये बहुत समय पहले बना एक प्राचीन मंदिर था जो उस समाज के लिए बुनियादी ताकत था। उन्होंने उसे तोड़कर उसके ऊपर जल्दबाजी में अपनी मनचाही चीज़ बना दी।
This dispute has been raging.
ये विवाद धधकता रहा है। ये विवाद अदालत में मेरे ख्याल से, अगर मैं सही हूँ, तो 135 सालों से है। अंग्रेज़ों के ज़माने से ये अदालत में था और चलता ही जा रहा था। क्योंकि दुर्भाग्य से इस देश में
Kind of wanting to be
हमने किसी भी कीमत पर राजनीतिक रूप से सही होने की इच्छा बना ली है। कोई भी जज इस पर फैसला नहीं करना चाहता था। हर कोई इसे आगे बढ़ाता रहा ताकि उसका कार्यकाल खत्म हो जाए और अगला जज इस मुसीबत से निपटे। क्योंकि दो समुदाय जमकर आपस में भिड़ रहे हैं कि ये किसकी संपत्ति है।
लेकिन अब सुप्रीम कोर्ट ने एक लंबी प्रक्रिया के बाद यह मुकदमा करीब तीन चार दशकों से सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था।
But now the Supreme Court, after long process of nearly three or four decades in it's been going on.
अब सुप्रीम कोर्ट साफ़ तौर पर एक निष्कर्ष पर पहुँचा है, सभी सबूतों को देखते हुए।
Now it came to looking at all the proof clearly, archaeological proof clearly more than hundred percent it suggests that there was a temple and it was pulled down and hurriedly they put up a building on top of it.
पुरातत्व के सबूत साफ़ तौर पर सौ प्रतिशत ये बताते हैं कि वहाँ एक मंदिर था और उसे ढहाकर जल्दबाजी में उसके ऊपर एक इमारत बना दी गई।
Uh, so they said,
तो उन्होंने कहा कि यहाँ मंदिर बनना चाहिए।
for the other given another piece of land close by within twenty.
दूसरे समुदाय को उन्होंने दूसरी ज़मीन दे दी, जो शायद वहाँ से 20 किलोमीटर के भीतर है। उन्होंने कहा कि आप अपनी जगह वहाँ बनाएँ, इन्हें अपनी जगह यहाँ बनाने दीजिए।
They said you build your So it is not just another temple, resurrection of India's spirit.
तो ये सिर्फ़ एक और मंदिर नहीं है, ये भारत की आत्मा को पुनर्जीवित करना है।
Because it is not just one particular
क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिर्फ़ एक संप्रदाय या धर्म ही राम का आदर करता है।
Ram. There's a whole lot of people, whole lot of uh, people who belong to other religions who also want to emulate him, who also eulogize him in many, many ways.
बहुत से लोग हैं, बहुत से लोग हैं जो दूसरे धर्मों के हैं, जो उनकी तरह बनना चाहते हैं, जो कई कई रूपों में उनकी सराहना करते हैं।
So in many ways,
तो कई मायनों में रामायण, राम के जीवन की कथा भारतीय संस्कृति का एक अभिन्न हिस्सा रही है।
the story of Ram been so much a part of
तो ये लगभग एक घायल राष्ट्रीय आत्मा को पुनर्जीवित करने जैसा है।
So it is almost like resurrection of a damaged national spirit.
तो मेरे ख्याल से ये अच्छी बात है कि ऐसा हो रहा है, वरना बिना मतलब दूसरे समुदायों के खिलाफ नफरत जारी रहेगी।
So, uh, I think it's happening because uh, otherwise unnecessary hatred against other communities with this resolution, a whole lot of minds and hearts are cooled off, which is a good thing for the future of the nation.
इस हल के साथ बहुत से दिलों और दिमागों को ठंडक पहुँची है, जो देश के भविष्य के लिए एक अच्छी बात है, वरना दो समुदायों के बीच लगातार बिना मतलब टकराव चल रहा था।
Going on endlessly between So I think one major problem settled.
तो मेरे ख्याल से एक बड़ी समस्या हल हो गई है।
So on fifth of August, stone,
तो पाँच अगस्त को वो आधारशिला रख रहे हैं और उन्होंने वहाँ एक भव्य मंदिर बनाने की योजना बनाई है।
temple,
शायद रिकॉर्ड समय में, क्योंकि शायद पिछले 25-30 सालों में उन्होंने सारे स्तंभ तराश दिए हैं।
probably time because in the last twenty-five, thirty years, cut all the pillars, uh, you know, the columns, this, that, everything, whatever the stone work, stone and all kept somewhere they will
स्तंभ, ये, वो, सब कुछ, पत्थर का सारा काम, पत्थर का सारा काम तैयार हो गया है, वो कहीं और रखा है और उन्हें सिर्फ़ साथ में जोड़ना होगा। बाकी का ढांचा काफ़ी तेज़ी से बन जाएगा।
hopefully
आशा है कि 24 महीने या 30 महीने में यह भव्य मंदिर तैयार हो जाएगा।
will be up and
और इस वायरस की स्थिति के कारण उन्होंने सिर्फ़ डेढ़ सौ लोगों को निमंत्रण दिया है,
because of the virus situation, they invites
वरना शायद एक करोड़ लोग वहाँ होते।
probably people would be there, ten would be there
एक से सवा करोड़ लोग इस मंदिर के खुलने या आधारशिला रखने के लिए वहाँ होते, लेकिन सिर्फ़ डेढ़ सौ निमंत्रण भेजे गए हैं।
foundation laying, but only hundred and are uh, sent out. So it is uh, being live broadcast,
कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया जाएगा। लोग उसे टेलीविज़न पर देख सकते हैं या इंटरनेट पर देख सकते हैं। तो मेरे ख्याल से, मेरे ख्याल से यह घटना एक मील का पत्थर है।
in terms of
उन विवादों को हल करने के अर्थ में जो लंबे समय तक चलते रहते हैं, बिना मतलब समाज में एक घाव की तरह पकते रहते हैं।
like a wound.
मेरे ख्याल से इससे बहुत से लोगों को शांति मिलेगी।
Mm-hmm.
अब जबकि आपने राम के बारे में सवाल पूछा है।
ఏ తీరుగనను దయచూచదవో ఇన వంశోత్తమ రామ. ఏ తీరుగనను దయచూచదవో ఇన వంశోత్తమ రామ. నాతరమా భవ సాగరమీధను నళినధలేక్షణ రామ. నాతరమా భవ సాగరమీధను నళినధలేక్షణ రామ. శ్రీ రఘునందన సీతారమణ త్రితజన పోషక రామ. శ్రీ రఘునందన సీతారమణ త్రితజన పోషక రామ. కారుణ్యాలయ భక్తవరధనిను కన్నది కానుపు రామ. కారుణ్యాలయ భక్తవరధనిను కన్నది కానుపు రామ. క్రూరకర్మములు నేరక చేసితి నేరములెంచకు రామ. క్రూరకర్మములు నేరక చేసితి నేరములెంచకు రామ. దారిద్ర్యము పరిహారము సయ్యవే దైవశిఖామణి రామ. దారిద్ర్యము పరిహారము సయ్యవే దైవశిఖామణి రామ. వాసవనుత రామదాస పోషక వందనమయోధ్య రామ. వాసవనుత రామదాస పోషక వందనమయోధ్య రామ.
धासार्चित माकभयमु संघवे दाशरथि रघुराम। धासार्चित माकभयमु संघवे दाशरथि रघुराम। राम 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 राम। राम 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 राम। राम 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 राम। राम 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 राम।
राम के ये गुण अगर हमें उसे कम शब्दों में कहना हो, अपनी जनता की खुशहाली के लिए उनका समर्पण असीम था। वो खुद की कुर्बानी देने को भी तैयार थे। इस बात की बहुत प्रशंसा की गई है रामायण के माध्यम से। तो मूल रूप से हर चीज़ के प्रति पूरा जुनून, खुद के प्रति पूरी अनासक्ति, वो इसी के प्रतीक हैं। मुझे लगता है कि सभी इंसानों को इस गुण का अनुसरण करना चाहिए, वो चाहे जहाँ भी हों। वायरस ये देखने के लिए आपकी परीक्षा ले रहा है कि आप खुद के प्रति कितने अनासक्त हैं और हर दूसरे जीवन के प्रति आपके अंदर कितना जुनून है। वायरस जांच रहा है। बचने का कोई रास्ता नहीं है। आप खुद को मूर्ख नहीं बना सकते। टेक्सास में ऐसा हुआ। एफबीआई का एक ऑफिसर, क्योंकि उन्हें शक था कि लोग शायद गैर कानूनी, कुछ समय पहले जब मैरुआना वगैरह उगाना गैर कानूनी था, लोग उसे उगा रहे हैं और पैसा कमा रहे हैं। तो एक ऑफिसर एक बड़े से खेत में पहुँचा। वहाँ एक आदमी था जो सत्तर साल से ज़्यादा उम्र का था, लेकिन वो एक मज़बूत और मेहनती आदमी था। ऑफिसर ने कहा, मैं तुम्हारे खेत की जाँच करने आया हूँ कि कहीं तुम गैर कानूनी और भ्रम पैदा करने वाले पौधे तो नहीं उगा रहे। उस बुज़ुर्ग व्यक्ति ने कहा, नहीं, हम वैसा कुछ भी नहीं उगा रहे। हमारे पास सिर्फ़ कुछ गाय, बैल वगैरह है, लेकिन कुछ भी गैर कानूनी नहीं है। नहीं नहीं, मुझे जाँच करनी है। उसने कहा, ठीक है, आप आप जहाँ चाहे वहाँ जाँच कर लीजिए, सिर्फ़ उस एक जगह को छोड़कर। उसने ऑफिसर को खेत के एक हिस्से की ओर इशारा करके कहा, बस वहाँ मत जाइएगा। ऑफिसर का पारा चढ़ गया। तुम मुझे बता रहे हो कि मुझे कहाँ जाना चाहिए और कहाँ नहीं जाना चाहिए? तुम जानते हो मैं कौन हूँ? और उसने अपना बैच निकाल लिया। एफबीआई मैं एफबीआई से हूँ, मैं सीनियर इन्वेस्टिगेटर हूँ। तुम मुझे बता रहे हो कि मुझे कहाँ जाना चाहिए और कहाँ नहीं? इस बैच के साथ मैं जहाँ जाना चाहूँ वहाँ जा सकता हूँ। बुज़ुर्ग व्यक्ति ने कहा, ठीक है, माफ़ कीजिए, आप जहाँ चाहे वहाँ जा सकते हैं। फिर कुछ समय के बाद बुज़ुर्ग व्यक्ति को बेतहाशा चिल्लाने की आवाज़ सुनाई दी उस दिशा से जहाँ पर खेत का वो वाला हिस्सा था। फिर उसने देखा तो वहाँ ऑफिसर अपनी जान बचाने के लिए दौड़ रहा था और एक बड़ा सा सांड उसका पीछा कर रहा था। फिर बुज़ुर्ग व्यक्ति दौड़कर बाड़े के पास आया और बाड़े पर खड़े होकर बोला, उसे अपना बैच दिखाओ, उसे अपना बैच दिखाओ। कृपया वायरस के सामने अपनी उपाधियाँ मत दिखाइए। ये कोई भेदभाव नहीं करता।